वेलकम प्रेंट्स, I am Poshpahandakar and welcome to Flyhacademy इस वीडियो माँ पढ़ेंगे use of later, latest, later, last ज्यान से सोनिएगा, later, latest, later, last जी हा, later and latest का जो हम use करते हैं later and latest का जो हम use करते हैं, सामान रूप से time के लिए करते हैं जैसे सब्सक्रों कि I will come later, I will come later, तो इसमें आपका later का use करते हैं, latest का मतलब क्या होता है, आपका, latest का मतलब बिल्कुल अभी जो चीज आई है, latest, just now, जो सबसे last, कोई company जो अभी तक सबसे last जो चीज ने कालिस हो कहते हैं, latest कहते हैं, जैसे कि this model of mobile is latest, यह latest mobile या फिर यह latest चला, तो यह time से related में हम इसका काम करते हैं, और letter या last, L-A-T-T-E-R, letter, letter और या last, इनका use हम sequence या किसी करम में करते हैं, कोई स्थिती हो, कोई ऐसी position हो, जिसमें, या कोई ऐसी स्थिती बन रहे हो, इसमें किरम या sequence की बात हो रही हो, तो हम पे या last का या later की use करते हैं, तो जैसे आप देखें, एक sentence लेते हैं, विट्में, राम and स्याम, दा लेटर is more intelligent, बुला राम and स्याम, तो बाद में कोई आ रहा है, श्याम आपका बाद में आ रहा है, तो जो आपका श्याम है, वो आपका intelligent इसका कहने का मतल है, जैसे इसका मतलब जो आपका जो शाम है वह इंटैलिएंट है जाला किससे राम से अवर लास्ट वाला करते हैं अजन्य सबसे अफ्शिका अई धी लास्ट जाच चैर में डिस्नूबीटिट्ट दा प्राइज मौना अन्त में आफ्री में इसके पाद पर कुछ नहीं होना है तो इसमें आखरी में जैसे लेट दी लास्ट, चेर्में डिस्टूविटिट दा प्राइस, सबसे आखरी में चेर्में ने प्राइस डिस्टूविट कीन, प्राइस को डिस्टूविट किया तो आपको समझ में आएगा होगा लेटर, लेटेस, लेटर, लास्ट, इन में फर्क आपको समझ में आगया होगा, आपको अच्छे समझ में आगया होगा, तो प्लीज कमेंट करें, और अगर आपको वीडियो बसने हैं तो लाइक करें, और शेर करें, और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको जो इक प्रोब्लम परिशानी आते हैं तो प्लीज टमेंट बॉक्स में लेखें I will help you, thanks for watching